स्वागत है आपका हमारी इस नई वीडियो में। मैं हूं आपके साथ Samra Fatima. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Jamia School result के बारे में। आपको बता दूं कि Jamia9 class का रिजल्ट आ चुका है। ये लिस्ट मैंने यहाँ पर खोल ली है। तो देखिए सभी स्कूल्स के अलग अलग यहाँ पर रिजल्ट आए हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं Jamia girls senior secondary school का रिजल्ट। यहाँ पर ये इसका जो पीडीएफ है वो खुल रहा है, ओपन हो रहा है। डाउनलोड होते ही वो हमारे सामने आ जाएगा। ये डाउनलोड हो चुका है। तो देखिए ये जो रिज़ल्ट है आपको पता चल रहा होगा कि ये तीन तारीख में यानी कि आज ही आया है और अभी रिलीज़ हुआ है और रिलीज़ होते के साथ ही हमारे सामने आ चुका है। ये Jamia girls senior secondary school का रिजल्ट है, यहाँ पर मेंशन हुआ हुआ है। चलिए डॉक्यूमेंट्स वगैरह की बात हम बाद में करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कट ऑफ कितनी गई है। तो जर्नल की जो कट ऑफ है वो 78 मार्क्स गई है, मुस्लिम की जो कट ऑफ है वो 76 गई है, मुस्लिम ओबीसी एसटी की कट ऑफ 73, मुस्लिम वुमेन की 75, पीडब्ल्यूडी ब्लाइंडनेस की 41, पीडब्ल्यूडी डिसेबिलिटी की 44, जे एंड के जम्मू कश्मीर की 69 और कश्मीरी माइग्रेंट की 56। तो चलिए देखते हैं किन किन स्टूडेंट्स का इस लिस्ट में नाम है। सबसे पहले हमारे सामने आ गए हैं जनरल स्टूडेंट की लिस्ट। इसमें एप्लीकेशन आईडी और रोल नंबर मैच कर लीजिए। कोई भी एक चीज़ खाली मैच करके नहीं बैठे, दोनों ही चीज़ों को अच्छे से चेक करें। दोनों रोल नंबर और एप्लीकेशन आईडी का मैच होना बेहद ज़रूरी है। ये लिस्ट आपके सामने है, आप इसको पॉज करके भी देख सकते हैं या इसका स्क्रीनशॉट लेके आराम से अपना रोल नंबर और आईडी मैच कर सकते हैं एप्लीकेशन की। ये कैटेगरी अभी जर्नल की ही चल रही है हमारे सामने। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अभी हमारे सामने मुस्लिम कैटेगरी आ चुकी है जिनका एडमिशन मुस्लिम रिजर्वेशन से हुआ है। इसके बाद अगर आपका नाम इस लिस्ट में नहीं है तो उदास होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी दूसरे स्कूल्स की लिस्ट में हो सकता है आपका नाम हो और वो भी हम तुरंत ही अभी अपलोड कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए ये मुस्लिम की रिजर्वेशन आ गई है। इसके बाद मुस्लिम ओबीसी एसटी की रिजर्वेशन आ चुकी है हमारे सामने। अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सारे ही रिजल्ट इस चैनल पर अपलोड होने वाले हैं। यहाँ पर ये देखिए पीडब्ल्यूडी रिजर्वेशन आ चुका है। ये जम्मू कश्मीर और कश्मीरी माइग्रेंट का रिजर्वेशन हमें नज़र आ रहा है और इसके बाद सारे रिजर्वेशन अब ख़त्म हो चुके हैं और अब आ चुके हैं आपकी वेटिंग लिस्ट। तो यहाँ पर देखिए वेटिंग लिस्ट आपको नज़र आ रही होगी। यहाँ पर लिखी एक चीज़ रिमार्क्स में, ठीक है। अभी रिमार्क्स का क्या मतलब है, बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं। तो देखिए इसका मतलब ये है कि इनको जो है सेल्फ फाइनेंस में एडमिशन मिल चुका है, बट इन केस अगर ये सेल्फ फाइनेंस में नहीं लेना चाहते और वेट करना चाहते हैं वेटिंग लिस्ट क्लियर होने का इस स्कूल का, तो वेट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर ये भाई वेट नहीं करते या इनका सेटिंग से मतलब इन्हें लग रहा है कि भाई रिस्क है वेट करने में, तो ये इस सेल्फ फाइनेंस में एडमिशन ले सकते हैं और अदरवाइज़ वेट भी कर सकते हैं वेटिंग लिस्ट क्लियर होने का। अगर मैं बात करूँ वेटिंग लिस्ट कितनी हद तक क्लियर हो जाती है, तो देखिए मतलब जो जर्नल के अगर मैं ऊपर के टॉप फाइव स्टूडेंट्स की बात करूँ तो मुझे लगता है वो क्लियर हो ही जाएगी, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनका नाम आ जाता है लेकिन फिर भी वो एडमिशन नहीं लेते। तो हो सकता है जो लिस्ट है वो क्लियर इतनी हो ही जाए। खैर यहाँ पर ये देखिए मुस्लिम की रिजर्व जो वेटिंग लिस्ट है वो आ चुकी है।
इसके बाद यहाँ पर हमारे सामने अभी काफ़ी लंबी मुस्लिम की ही तीस स्टूडेंट हैं वेटिंग लिस्ट में। अब चलते हैं, ये आ गया आपका मुस्लिम ओबीसी और एसटी का रिज़ल्ट। अगर आपको इन रिजल्ट्स का पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे Telegram Group को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर एडमिशन से रिलेटेड कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं, या इसके अलावा मुझे Instagram पे भी मैसेज कर सकते हैं, टेलीग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं। दोनों की ही लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स हैं जो ज़रूरी हैं at the time of admission. तो सबसे पहले जो उसमें चीज़ मेंशन है वो देखिए ये है कि आपका जो एडमिशन आपको लेना है वो पंद्रह से सोलह तारीख के बीच में लेना है। तो ये चीज़ आप अपने दिमाग में क्लियर कर लीजिए। इससे अगर आप लेट लेंगे तो आपका एडमिशन हो जाएगा कैंसिल। ठीक, इसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें कि डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लेकर आने हैं, तो सबसे जो बेसिक डॉक्यूमेंट हमारा है अगर हम शुरुआत में देखें तो वो है आपका एडमिट कार्ड, रजिस्ट्रेशन फॉर्म और अपना एक recent size passport size photo. ठीक, उसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट लेकर आना है, आधार कार्ड लेकर आना है। ये सब ओरिजिनल भी होने चाहिए और इनकी एक फ़ोटोकॉपी भी आपके पास होनी चाहिए। अगर आपका एडमिशन किसी भी रिजर्वेशन कैटेगरी में हो रहा है, वो पीडब्ल्यूडी है, कश्मीरी माइग्रेंट है, जम्मू कश्मीर है या एसटी है या फिर ओबीसी है या फिर मुस्लिम वुमेन है, तो आपको उन सबका एफिडेविट लेकर आना है। अब मुस्लिम वुमेन का जो एफिडेविट है या मुस्लिम रिजर्वेशन का जो एफिडेविट है वो गेट नंबर चार से बन जाता है, तो आप वहाँ से जाकर भी बना सक-, बनवा सकते हैं। जामिया गेट नंबर चार पर ये बन जाएगा। दूसरे अगर हम डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो जो आपकी लास्ट क्वालिफाइंग एग्जाम की जो मार्कशीट है वो भी आपको लेकर आनी है। तो क्योंकि ये 9th क्लास का रिजल्ट हम लोग इस टाइम देख रहे हैं तो आपको एट क्लास का रिजल्ट लेकर आना है। इसके साथ ही अपनी ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, टीसी या कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो भी आपका कॉलेज से, आपके, अ, स्कूल से आपको इशू हुआ है वो भी आपको ओरिजिनल और उसकी एक एक फ़ोटोकॉपी लेकर आनी है। इसके साथ ही आपको अपने ब्लड ग्रुप की रिपोर्ट भी लेकर आनी है। वो जो आपका ब्लड ग्रुप टेस्ट होगा वो या तो आप किसी एमबीबीएस डॉक्टर से करवाएंगे या फिर सरकारी अस्पताल से करवाएंगे। इस चीज़ का भी आप ख्याल रखें। उसकी भी एक ओरिजिनल कॉपी और एक फ़ोटो कॉपी। इसके बाद लास्ट और सबसे ज़रूरी बात वो ये है कि भाई आपकी जो फ़ीस है वो at the time of admission ही जमा होगी। तो आप ऐसा ना सोचें कि एडमिशन जाके ले लेते हैं, फ़ीस बाद में जमा कर लेंगे, तो ऐसा नहीं है। फ़ीस एट द मोमेंट उसी टाइम जमा करनी होगी आपको बैंक में। जामिया के अंदर ही बैंक है गेट नंबर चार में और साथ में भी है, तो आप फ़ीस जमा कर देंगे, स्लिप मिलेगी और वो भी जमा होगी at the time of admission. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।